हमारे आर्टिस जैक एक बार फिर एक और मास्टर पीस बना रहे हैं हे जैक, क्या आप हमें दिखा सकते हैं? हाँ, हाँ, तस्वीर वाउ, एक मिनत रुको, क्या ये हमारी लड़किया चुनाती में है? हेलो लड़कियो, जैक एक आर्ट चैलेंज कर रहा है, चलो चलते हैं मेरे पास आओ, मेरे दोस्त, इधर मेरे पास आओ, जरा देखो ये कितना प्यारा है जैक, लगता है लड़किया नहीं देख रही है ओ, माफ करना, एक सेकेंड रुको, देखो ये मेरा दोस्त है, जिसे ड्रॉइंग पसंद है लड़कियां खुश है, सभी इसे लेना चाहती है तो तयार, फिर शुरू हो जाओ, समय निकल रहा है जो अच्छा करेगा, उसे ये पपी मिलेगा माक्स पकरो और एक दोस्त का सबसे अच्छा चितर बनाओ एमा क्या हुआ तो केट, तुम कैसे ड्रॉख करूगी पहले मैं डॉगी की आउटलाइन बनाओंगी या कहू तो छोटे दोस्त का तयार और अब, चलो इसे पेंट करती हूँ यह बहुत खुबसरत होगा बहुत रंगिन, बिल्कुल मेरी की तरह और वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त बनेगा ओ, मैंडी, तुम्हारा काम कैसे चल रहा है? मैं मानती हूँ कि मैं अच्छी तरह से ड्रॉन नहीं कर रही केट का देखती हूँ पर ज़्यादा समल नहीं आया मुझे लगता है कि चेहरा, कान, ड्रॉ करना भदपुन है नाक और सुन्दर आखों को नहीं भूलना है लेकिन फिर भी कुछ कमी है मुझे कागज के एक और टुकरा चाहिए ओ, एमा कुछ नहीं कर रही है तो क्या मैं इसे ले लूँ हाँ, बेशक, धन्यवाद क्या ओलोक सुरू कर चुके है और मैं कुछ नहीं हाँ, मेरे पास एक नोटबुक है हाँ, इस पर स्क्वेर बने है लेकिन इस पर भी एक सुन्दर डॉगी ड्रॉग कर सकते है यह इस तरह से और भी सुविधा जन्नक है मुझे बस सीधी लाइन ध्यान से बनाने की जरुवत है मेरा दोस एक सुन्दर रंगीन कुटता है इसलिए मैं उसे सबसे चम के लिए रंगों में रंग दूँगी यह हो बहु उसकी तरह बनेगा मैंडी तुम क्या पाट रही हो ओ क्या यह चेहरे का स्टेंसिल है बहुत बढ़िया हाँ मैं ज़्यादा दिर तक मारकर के साथ पेंट नहीं करना चाहती इसलिए मैं पेंट को ब्लो करूँगी केबल ड्रॉइंग रखने के लिए मुझे एक स्टेंसिल की जर्वत होगी मेरा दोस्ट चमतदार रेंबो रंग का है इसलिए मैं उसे रेंबो कलर में पेंट करूँगी है नहीं आच्छा क्या तुम्हें लगनी राय किसमें ज़्यादा रंग है हो नहीं मैंने कुछ जानाई कर दिया एक रंगीन धब्बा लग रहा है मैंडी परिशान मत हो तुम्हें एक आर्टिस्ट हो समय निकल रहा है जल्दी आर्टिस्ट जैक काम देखेंगे यह मेरा डॉगी है जराई से देखो क्या इसे कोशिश कहा जाता है यह पेंटिंग है नहीं और मेरा बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है यह भी कुछ खास नहीं है और केट का क्या ओ हाँ बिल्कुल मैं यही देखना चाहता था केट यह तुम्हारा दोस्त हुआ मेरा वाह मेरे पास एक नया दोस्त होगा हो रेकेट पहले दौर में तुम जीत गई तुम इस छोटे दोस्त को लेने के लिए पूरी तरह से लायक हो वो अपनी नई क्रियेटिव दोस्त के साथ खुश रहेगा एक मिनट रुको मैं लगबब भूल गई कि मैंने अपनी दोस्त के लिए एक रेन वो बोन खरीदा है तुम्हें क्या लगता है? उसे ये पसंद आया? वो अपनी पोच ही ला रहा है वाँ बोन तुम्हारी तरह खुबसूरत है प्यारे दोस्त ये तुम्हारा नया टास्क है इसे ड्रॉ करना है ये देखो ये स्कीटल्स का बड़ा पैक है तुम्हें ये कैसा लगा? मैं खुश हूँ लड़कियों हमें कड़ी मेनत करनी होगी नियम अभी भी वही है चलो शुरू हो जाओ मुझे बड़िया स्कीटल्स ड्रॉ करने के लिए इस पैकेज के सही पैरामीटर्स का पता लगाना होगा चलो मुख्याकार से शुरू करे रेक्टेंगल और सबसे महत्पुन भाग के बारे में नभूले रेन्बो चलो चमकदाल लाल रंग में बाकी सब पेंट करे मैंडी अच्छा काम एमा तुम कैसी हो मेरा सब अगबूध है मुझे खुद पर शक नहीं है कैंडी मेरी होगी एमा तुम्हें अपने आसपास का भी ध्यान रखना चाहिए ओ ओ मैंडी शान्त रहो कुछ भी भयानक नहीं हुआ है हम सब कुछ ठीक कर देंगे ओ नहीं सौरी मैंने जान बुच कर नहीं किया मैंडी ने बदले में एमा की ड्राइंग को बरबात करने का फैसला किया मेरे पास एक आइडिया है धन्यवाद मैंडी मेरी ड्राइंग में सुधार के लिए मैं लाल बुंदों को स्कीटल्स कैंडी की तरब पेंट करूँगी मैं कितनी क्रियेटिव हूँ आ वहाँ क्या चल रहा है यह अच्छा है कि मुझे कोई भी डिस्टाब नहीं कर रहा है इसलिए मेरी ड्राइंग लगबद तयार है कैसा है ओ ओ ओ लगता है केट के पास लेखने के लिए जगा काफी नहीं है कोई आइडिया कैसे करना है दिल्चस्पा आइडिया मैं सिर्फ एक कैंडी खा लेता हूँ ओ समय खत्म हो गया है मुझे काम दिखाओ मेरे युवा कलाकार चलो शुरुवात करते हैं केट से तुम्हें क्या लगता है जग? है न अच्छा? अच्छा टहलने गया है फिर यहां तुम्हारे लिए मैंडी का अलग सा काम है हाँ इस पर कमेंट करना भी शर्म की बात है तो यहां एमा का काम है यह भी पसंद नहीं है यह हुई न बात यह अदबुत पुरसकार एमा को जाता है खुर रहे एमा तुम्हें एक साल के स्किटल्स मिल रहे है अब आर्टिस जैक तुम्हें पुरसकार देगा अरे मेरा स्किटल्स कहां है? ओ ओ और यहां वा है इतना बड़ा क्या तुम पुरा प्याका के लिए खा लोगी? हाँ यह रहा जड़ा देखो मुझे स्किटल्स खाना सबसे ज़्यादा जरूरी है और मुझे इसमें बहुत मज़ा आ रहा है तो क्या तुम लोग तयार हो? हैंस आप अरे नहीं हमें शूट मत करो ओ मैं ऐसा नहीं करूँगा यह ऐसी मशीन है जो सोप बबल बनाती है कूल वाव क्या लड़कियों को बबल गन ड्रॉ करने होंगे? बिल्कूल और समय निकल रहा है तो शुरू हो जाओ लड़कियों चलो जल्दी शुरू करो किट, क्या तुमने समझ लिया किसे कैसे द्रॉ करना है? यह मुश्किल लगता है आ, मैं सब समझ गई हूँ मैं सब जल्द इसे द्रॉ करूँगी मैं पहले अपने डिवाईस का फ्रेम ड्रॉ करूँगी चोटे डिटिल्स के बारे में भी नहीं भूलना है और यह बहुत सारे है और सारे विस्तार पर ध्यान मेरी सफलता और जीत की चावी है मैं अभी से ही पार्क में घुमते हुए सोब बबल सुरानी की कलपना में खो गई हूँ यह अच्छा निकला मैंडी मैं देख रही हूँ कि चुनोती ने तुमें अच्छा किया है तुम पेंट ब्रश को बहुत बोल्ड नी चरा रही हो तुम थोड़ा सामधान भी रह सकती हो मैंडी रोको तुम मेरी ड्राइंग को बर्बाद कर रही हो ओ एमा गुस्सा और परिशान लग रही है मैंने कुछ भी खराम नहीं किया यहां एक डूडल जोड़े और बस बिल्कुल सही क्या तुमने क्या किया है मेरी ड्राइंग को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया ओ लगता है कुछ कांड होने वाला है जो छुप सकता है वो छुप जाए एमा गुस्से में है और ब्रश ने तुम्हारा क्या भीगा रहा था खेट, अब मैं शांत हो सकती हूं कोई भी मेरी नई ड्राइंग खराब नहीं करेगा अब मैं जल्दी से एक नई ड्राइंग बनाओंगी क्या यह ड्राइंग है उफ, मेरा देखो मेरा ड्राइंग ओरिजनल है और तुम्हारा बस ऐसे केट तुम्हें या तो कोशिश करने की भी जर्वत नहीं है मैं वैसे भी तुमसे कहीं अच्छी हूँ दो बंदुके ठीक है देखो मैं कैसे करती हूँ और तुम्हें या कैसा लगा मुझे लगता है केट ने तुम्हें हरा दिया मैंडी तो लड़कियों अपना काम दिखाओ समय समाप थो चुका है एमा के पास जादा समय नहीं था लेकिन चलो इसे आती सुक्षवाद कहते है हाँ, मुझे परवा नहीं, इसे कहा जाता है तुम्हें मैंडी का काम कैसा लगा? खैर मैंडी और महिनत की जरुवत है तो यहाँ केट का नया काम है, तुम्हें कैसा लगा? या हुई ना बात, बिल्कुल सही काम केट तुम्हें कच्छी लड़की हो, बधाई हो, तुम्हें सोबगन के लायक हो चलो सोब बबल का पूरा बादल बनाओ चलो आगे बढ़ते हैं चलो जैक यह छोटा बच्चे तूम हो क्या तुम फुटवाल खेलते थे और आर्ट का क्या ओ ओ क्या तुम पहले से यहाँ हो ओ यह नहीं तुम्हें इस सौकर बॉल को ड्रॉ करना होगा तो मैं समय शुरू करता हूँ और चलो चलते हैं लड़कियों टास्क आसान लगता है क्या तुम इसे सम्हाल सकती हो मुझे सोचने की जरुवत है आँ ठीक है मैं एक सर्कल बनाओंगी क्योंकि यह गेंद है चलो फुटवाल गेंदों की तरह हेकसगोन ड्रॉ करते हैं यह समाल लग रहा है ओ-ओ, मेरी पेंसिल ओ, नहीं, मैं काली रंग के बिना कैसे ड्रॉ करूंगी वैसे कहीं मेरे पर्स में काली लिप्स्टिक पड़ी होगी मुझे लगता है यह सही होगा वाव, केट मुझे नहीं पता था कि तुमने काली लिप्स्टिक लगा रखी है पर ऐसा क्यों? वाव, कितना दिल्चस्प है तुम अपने ड्रॉइंग को किस करके रंगना चाह रही हो मैंडी, यह क्या है? दिल के आकार में एक पेपर क्लीप दिल्चस्प है? हाँ, मैं सबसे अच्छा सरकल बनाना चाहती हूँ क्योंकि गेंद पूरी तरह से चिकनी है एक पेपर क्लीप इसमें सबसे अच्छा सहायक है मैं हर चीज एक्टूरेट चाहती हूँ इसलिए मैं एक स्केल का उप्योग सही हेक्सागोन ड्रॉ करने के लिए करूंगी यह इतना अच्छा बनेगा कि ओरीजिनल से आला करना असंभब होगा ए मा, तुम कैसी हो? लगता है तुम जोश में नहीं हो मुझे वास्ता में यह सौकर बॉल नहीं चाहिए इसलिए मैं इसे कैसे भी ड्रॉ कर दूँगी हो गया? वा, यह आज का सबसे तेज बना हुआ ड्रॉइंग है रेट का अखिर दाना गिर गया है जिसका मतलब है समय समाप्त हो गया है मुझे अपना काम दिखाओ तो तुम्हें यह एमा का बॉल कैसा लगा? आज का सबसे अच्छा काम मुझे गर्व है हो रे मैंडी, तुम जीत गई हो स्मार्ट लड़की जल्दी करो और अपना पुरसकार ले लो क्या तुम इसे पकड़ सकती हो? बेशक, मेरे पास आओ ओ, ओ, क्या यह केक था? लेकिन ऐसा कैसे? क्या मेरा इनाम बर्बाद हो गया? ओ, लेकिन इसका स्वाद अभी भी अच्छा है बहुत बढ़िया वाव, बहुत अच्छा क्या हम भी खा सकते हैं? मल्टीडू को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही मज़िदार चुनोतियों को मिस ना करें जल्दी फिर मिलते हैं